अध्याय तो हे भाईयों, जब मैं परमेश्वर का भेच सुनाता हुआ, तुम्हारे पास आया, तो वचन या घ्यान की उत्तमता के साथ नहीं आया, मैंने ये ठान लिया था, कि तुम्हारे बीच, येशु मसीह, वरन कुरूस पर चणाये हुए मसीह को छोब, और किसी बात को ना जाने, मैं निर्बलता और भाय के साथ, और बहुत धर धराता हुआ तुम्हारे साथ रह, मेरे वचन और मेरे प्रचार में ज्यान की लुभाने वाली बाते नहीं, परन्तु आत्मा और सामर्थ का प्रमान था, इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्यान पर नहीं, परन्तु परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो। सिद्ध लोगों में हम ज्यान सुनाते हैं, परन्तु इस संसार का और इस संसार के नाश होने वाले हाकिमों का ज्यान नहीं, परन्तु हम परमेश्वर का वो गुप्त ज्यान भेद की दीती पर बताते हैं जिसे परमेश्वर ने सनातन से हमारी महिमा के लिए ठहराया जिसे संसार के हाकिमों से किसी ने नहीं जाना क्योंकि यदि जानते तो तेजों मैं प्रभु को कुरूस परना चाहते परन्तु जैसा लिखा है कि जो आँख ने नहीं देखा और कान ने नहीं सुना और जो बातें मनुष्य के चित में नहीं चड़ी वे ही हैं जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की हैं परन्तु परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया क्योंकि आत्मा सब बातें वरन परमेश्वर की गूडु बातें भी जाचता है मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य की बाते जानता है केवल मनुष्य की आत्मा जो उसमें है वैसी ही परमेश्वर की बातें भी कोई नहीं जानता केवल परमेश्वर का आत्मा परन्तु हमारे संसार की आत्मा नहीं परन्तु वो आत्मा पाया है जो परमेश्वर की ओर से है कि हम उन बातों को जाने जो परमेश्वर ने हमें दी हैं, जिनको हम मनुष्यों के ज्ञान की सिखाई हुई बातों में नहीं, परंतु आत्मा के सिखाई हुई बातों में आत्मिक बातें आत्मिक बातों से मिला मिला कर सुनाते हैं परंतु शारीरिक मनुष्य परमेश्वर के आत्मा की बातें ग्रहन नहीं करता क्योंकि वे उसकी द्रिष्टी में मुर्खता की बाते हैं और ना वो उन्हें जान सकता है क्योंकि उनकी जाँच आत्मिक रीती से होती है आत्मिक जन सब कुछ जाँचता है परंतु वो आप किसी से जाँचा नहीं जाता क्योंकि प्रभु का मन किसने जाना है कि उसे सिखलाए परंतु हम में मसीह का मन है आत्मिक जाँचता है